SK Study Point Siliguri में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग कवर करने जा रहे हैं geography class seven new model activity task 2021 को। तो चलिए बिन समय गंवाए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन दिया गया है एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन। आपके पास तीन क्वेश्चन है और सभी के साथ चार चार ऑप्शन दिए गए हैं। सही विकल्प जो है उसको चुनना है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन देखिए 1.1 का, उत्तरायण की अवधि सूर्य की उत्तर की ओर की गति है। तो सही ऑप्शन होगा 22 दिसंबर से लेकर 21 जून के बीच में। इस दौरान छः महीने के समय में सूर्य क्या होता है, उत्तरमुखी होता है। ठीक है, याद करके रखिएगा। वही आप जानते हैं कि 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य की किरणें भूमध्य रेखा पर लंबवत पड़ती हैं। ठीक है, इस चीज़ को आपके फीडबैक में बताइएगा कि जो एक्स्ट्रा चीज़ बताया जा रहा है वह आपको कैसा लग रहा है, बताइएगा कमेंट सेक्शन में जाकर। नेक्स्ट जो है 21 जून से लेकर 22 सितंबर के 22 दिसंबर के बीच का जो समय होता है वह कहलाता है दक्षिणायन। ठीक है, दक्षिणायन की अवधि जो होती है सूर्य की दक्षिण की ओर की गति को दक्षिणायन बोलते हैं। तो यह होता है 21 जून से लेकर 22 दिसंबर के बीच में। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर आपके पास में सी हो गया। एक्स्ट्रा चीज़ भी मैंने बताया है ताकि आपको और जानकारी मिलता रहे। देखिए 1.2 देखिए क्या गया है, मानचित्र में निकट दूरी वाले समदाब रेखीय आइसोबार संकेत करते हैं उच्च वायुदाब प्रवणता को, ग्रेडियंट को। तो सही ऑप्शन बी है 1.2 का, जो बताता है the closely spaced isobars in map क्या को इंडिकेट करते हैं, तो आप बताइएगा। ठीक है, इस बी वाले को। 1.3 को देखिए, टोक्यो योकोहामा औद्योगिक क्षेत्र के विकास के लिए सबसे अनुकूल कारकों में से एक है। सही ऑप्शन होगा उच्च प्रौद्योगिकी और कुशल श्रम। देखिए डी में बहुत बार कंफ्यूजन हो सकता है, किंतु डी में होना क्या चाहिए, समुद्र से निकट अगर रहता तब आप बता सकते थे कि यह कारण हो सकता है। ठीक है, चूंकि यहाँ पे दिया हुआ नहीं है, दूर दिया गया है, तो इसलिए यह ऑप्शन नहीं होगा, सी ऑप्शन ही सही है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू के लिए। देखिए क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोला गया है, फिल इन द ब्लैंक्स करने के लिए बोला गया है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए।
2.1 देखिए, अक्षांश के समानांतरों की परिधि धीरे धीरे भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर क्या होता है, घटता हुआ जाता है, डिक्रीज होता जाता है। ठीक है, 2.2 देखिए, हवा में जलवाष्प की कमी के साथ वायुदाब में क्या होता है, वृद्धि होती है, इंक्रीज होता है। ठीक है, इंक्रीज होता है, याद करके रखिएगा। ठीक है, ये देख लीजिए आप सही से।
अगर अभी तक आप SK Study Point Siliguri को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए।
2.3 को देखिए, एशिया की उत्तर की ओर बहने वाली नदी का एक उदाहरण देना है आपको। ठीक है, बताना है, उदाहरण देना है। तो यहाँ पर मैंने एक लिखा है, इनीसी नदी 5540 किलोमीटर है। यह सायान पर्वत से निकलकर कटैनिसी उपसागर में गिरती है। ठीक है, यह एक्स्ट्रा चीज़ है, आप चाहें तो लेना नदी लिख सकते हैं, योब नदी लिख सकते हैं, यह आपकी मर्जी है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर, जिसमें दिया गया है, देखिए आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, निम्नलिखित प्रश्नों के संक्षेप में उत्तर दीजिए। किस तारीख को ग्रीष्म संक्रांति समर सोल्स्टिस कहते हैं या कहा जाता है और क्यों? तो 21 जून को ग्रीष्म संक्रांति कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? यहाँ पे जो पॉइंट दिया गया है उसको देखकर आप लिख लीजिएगा। अगर आप अपनी किताब का यूज़ करते हैं तो पेज नंबर 13 में देखिएगा, आपको यही आंसर मिल जाएगा। ठीक है, 21 जून हो गया ग्रीष्म संक्रांति। वहीं 22 दिसंबर अगर आता तो उसको हम लोग मकर संक्रांति बोलते हैं। ठीक है, तो आप लिख लीजिएगा यहाँ पे 21 जून को पृथ्वी अपने कक्ष पथ के ऐसे स्थान पर आ जाती है जहाँ उत्तरी गोलार्ध में कर्क संक्रांति रेखा के ऊपर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं। मतलब कर्क रेखा के ऊपर में क्या करती हैं, लंबवत पड़ती हैं। इस दिन उत्तरी गोलार्ध में दिन सबसे बड़ा और दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा होता है। सुमेरु वृत्त से 24 घंटा सूर्य को देखा जा सकता है तथा कुमारी कुमेरु वृत्त पर 24 घंटे की रात होती है। ठीक है, इतना लिख लेना है आपको। 3.2 को देखिएगा, यह बड़ा क्वेश्चन है। इसमें दिया गया ध्रुवों और भूमध्य रेखा में हवा के तापमान की भिन्नता उन क्षेत्रों के वायुदाब को कैसे नियंत्रित करती है। सबसे पहले हेडिंग दे दीजिएगा, वायुदाब में भिन्नता का कारण। आप अपनी किताब का देखना चाहें तो पेज नंबर आप 33 में देख सकते हैं। ठीक है, तो आप केवल अंडरलाइन किया हुआ रेड से जो अंडरलाइन किया गया इसी इन्हीं लाइंस को लिखिएगा आप। यहाँ पे देखिए, हवा में, हवा के तापमान में परिवर्तन के कारण हवा का आयतन और घनत्व में परिवर्तन होता है। जैसे हवा के गर्म होने से उनके अणु गतिशील हो जाते हैं और एक दूसरे से दूर जाने लगते हैं। इस प्रकार गर्म हवा हल्की होकर ऊपर उठने लगती है, हवा का घनत्व कम हो जाता है, अर्थात निर्दिष्ट आयतन के हवा के अणुओं की संख्या कम हो जाती है और हवा का दबाव भी कम हो जाता है। हवा ठंडी होने पर संकुचित होती है और हवा का घनत्व बढ़ जाता है। इसी के चलते हवा का दबाव भी बढ़ जाता है। इसलिए शीतल मरु अंचल में वायुदाब और ज़्यादा उष्ण निरक्षीय भूमध्य जलवायु अंचल में वायुदाब कम होता है। इतना आप लिख लीजिएगा, इतना लिख लीजिएगा, इतना लिख लेने से आपका सही आंसर तैयार हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं, जो एकदम लास्ट क्वेश्चन है आपके इस MODEL ACTIVITY TASK का। इसको आपको बहुत अच्छी तरह से समझना है। ये नहीं सोचिएगा कि जो इस स्क्रीन पे दिख रहा है उसी को आप स्क्रीनशॉट ले लिए और आपका आंसर तैयार हो गया, ऐसी बात नहीं है। आप अपने बुक का पेज 92 और 93 की हेल्प का हेल्प लेकर आप इस आंसर को तैयार कर सकते हैं। तो देखिए, इस क्वेश्चन में दिया गया है क्या, एशिया की भूमध्य रेखीय और गर्म रेगिस्तानी जलवायु प्राकृतिक वनस्पति की विशेषताओं को कैसे प्रभावित करती है। मतलब भूमध्य रेखा जो जलवायु है वह और गर्म रेगिस्तानी जलवायु है वह वनस्पति को कैसे प्रभावित करती है। तो देखिए, पहला हो गया एशिया की भूमध्य रेखीय जलवायु प्राकृतिक वनस्पति की विशेषताओं को निम्नलिखित रूप से प्रभावित करती है। आप देख लीजिए, यहाँ पर आपको केवल इस पोर्शन को ही लिखना है। यहाँ पे इस साइड में सूर्य की किरणें किरणों के लंबवत पड़ने के कारण पूरे वर्ष अधिक गर्मी रहती है, इस चीज़ को लिख लीजिएगा। और उसके बाद में इस पॉइंट को लिखिएगा अच्छी तरह से बड़ा पैराग्राफ में करके। भूमध्य क्षेत्र में अधिक गर्मी और अत्यधिक वर्षा के कारण सघन हरित पेड़ पौधे होते हैं, जैसे mahogany, rosewood, ironwood, सागौन, आबनूस, रबर, कोक और सिनकोना। बस इतना ही आपको लिखना है और ज़्यादा नहीं लिखिएगा, क्योंकि किस तरह से यह जो भूमध्य रेखीय जलवायु है प्रभावित करता है प्राकृतिक वनस्पति को, उसी चीज़ को यहाँ पे दिखाया गया है। आगे बढ़ते हैं, गर्म रेगिस्तानी जलवायु प्राकृतिक वनस्पति को की विशेषता को किस रूप से प्रभावित करती है उस चीज़ को तो निम्न रूप से प्रभावित करती है, आप लिखिएगा और इसमें बताइएगा कि जो मरुस्थलीय या फिर गर्म रेगिस्तानी जलवायु मरुस्थल क्षेत्र में साधारण कांटा जातीय पौधे होते हैं। इस तरह से ये लाइन बता दीजिएगा। यहाँ पे ग्रीष्म काल में तापक्रम 30 डिग्री से 35 डिग्री होता है और शीतकाल में तापक्रम 15 डिग्री से 25 डिग्री के आसपास में होता है। वर्षा काफ़ी कम होती है, इस कारण यहाँ पे इस मरुस्थल क्षेत्र में साधारण कांटा जातीय पौधे होते हैं। एक ही पैराग्राफ में लिखते जाना है, कोई ज़्यादा पैराग्राफ करना नहीं है, ना ही इस तरह से टेबल बनाना है। उसके बाद फिर क्या लिखिएगा, जैसे बाबुल, फनीमसा, खजूर आदि। कम वर्षा होने के कारण इन पौधों के तने और पत्ते मोम जातीय पदार्थ से ढके रहते हैं ताकि प्रस्वेदन मतलब वाष्पीकरण की क्रिया द्वारा इन पौधों का जल ना निकल जाए। इस तरह से आपको लिखकर इन क्वेश्चंस को तैयार कर लेना है। उम्मीद कर रहा हूँ आपको समझ में आ गया होगा। SK Study Point Siliguri का यह special video model activity task class seven geography. तो कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट जरूर कीजिएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you very much for watching.